शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। दिग्रस कोविड सेंटर द्वारा आज बुधवार को दिग्रस पुलिस स्टेशन में अट्ठावन स्वैब टेस्ट किए गए, जिसमें दोपहर तक तीन रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई। वहीं बीते दिनों यवतमाल भेजे गए स्वैब सैंपल्स में बुधवार को चार रिपोर्ट के नतीजे पॉजिटिव आए हैं। मालूम हो कि शाम को खबर लिखने तक दिग्रस कोविड केयर सेंटर में स्वैब टेस्टिंग की प्रक्रिया जारी थी।
दिग्रस कोविड केयर सेंटर की ओर से दिग्रस शहर सहित ग्रामीण इलाकों में कैंप आयोजित कर लोगों के स्वैब परीक्षण की प्रक्रिया को अमल में लाया जा रहा है। रैपिड एंटीजन किट्स के माध्यम से जारी स्वैब टेस्ट की इस प्रक्रिया के तहत बुधवार को दिग्रस पुलिस स्टेशन में कैंप लिया गया, जिसमें पुलिस कर्मचारियों सहित उनके परिजनों और अन्य नागरिकों ने भी हिस्सा लिया। इस दौरान दोपहर में यहाँ हुई स्वैब टेस्टिंग में अट्ठावन में से तीन रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है, जिसमें एक शख्स दिग्रस से वहीं दो लोग अन्य शहर से होने की जानकारी सूत्रों ने दी है। इस बीच प्राप्त जानकारी के अनुसार बीते दिनों यवतमाल भेजे गए स्वैब के नतीजे भी सामने आए, जिसमें शहर के विट्ठल नगर निवासी चार लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। इसके अलावा ईसापुर से सटे कोविड केयर सेंटर में देर शाम तक चले स्वैब टेस्ट कैंप में 60 में से चार रिपोर्ट पॉजिटिव आने की जानकारी कोविड केयर के मैनेजर डॉक्टर अभय गोविंदवार ने INBCN को दी है। ऐसे में दिग्रस तहसील के कुल एक्टिव पॉजिटिव कोरोना मरीजों की संख्या दोपहर तक 16 थी, जो शाम होते ही 20 हो गई है। गौरतलब है कि आजकल शहर में शाम पाँच बजे तक बाजार खाली होने, दुकानें बंद होने और ग्राहकों और नागरिकों का अपने घर लौटने की बात शायद शहरवासियों की आदत में शुमार हो गई है। यही वजह है कि अब स्थानीय पुलिस प्रशासन को बाजार बंद कराने और लोगों को घरों की ओर लौटने की अपील करने में ज्यादा मशक्कत नहीं उठानी पड़ रही है। कोरोना संक्रमण के प्रादुर्भाव को और ज्यादा घटाने के लिए शहर की जनता का यह रवैया बरकरार रहना समय की मांग है। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।